हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT के बाजार पर। दोस्तों, Udayshivakumar ipo का आज आपको अलॉटमेंट आउट होता हुआ देखने को मिलेगा। कैसे आपको allotment check करना है, क्योंकि ना इस बार लिंक इन टाइम पर, ना के फिनटेक पर, ना बिग शेयर सर्विसेज की वेबसाइट पर। आज इस बार जो अलॉटमेंट आएगा Udayshivakumar का, वो एक नई वेबसाइट पर आउट होता हुआ देखने को मिलेगा। काफ़ी सारे लोगों को इस वेबसाइट के बारे में नहीं पता है, उस वेबसाइट के बारे में बताऊंगा कितनी बजे आपको allotment check करना है। तीन तरीके मैं बात आपको बताऊंगा जिसके थ्रू आप जान सकते हैं कि आपको अलॉटमेंट लगा है कि नहीं लगा है। प्लस इस आईपीओ की ग्रे मार्केट पर चर्चा करेंगे और जितनी भी SME IPOs है सब पर इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करके जरूर जाएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं बेसिस ऑफ allotment 28 मार्च 2023। तो आज अलॉटमेंट की प्रक्रिया खत्म हो जाएगी और कल तक आपके अकाउंट्स में रिफंड आ जाएंगे जिनको भी अलॉटमेंट नहीं मिला है। लिस्टिंग की बात करें तो 3 अप्रैल को इस आईपीओ की आपको लिस्टिंग होती हुई देखने को मिलेगी। एंड सब्सक्रिप्शन की बात करें तो यहां पर आप देख सकते हैं 32 टाइम से आईपीओ सब्सक्राइब हुआ था, यानी हर 32 व्यक्तियों में से एक व्यक्ति को अगर अपन रिटेल कैटेगरी में कहें तो 15 में से एक, एंड टोटल मिलाकर 32 टाइम से भरा था। तो काफी तगड़ा सब्सक्रिप्शन था, साइट बफर होने के चांसेस काफी हाई है। एंड अब अगर बात करें अलॉटमेंट की प्रक्रिया की, तो कुछ नहीं करना है दोस्तों, आसान सा तरीका है। गूगल पर आपको सर्च करना है मास ipo allotment status. जैसे आप सर्च करेंगे एक ऐसा साइट खुलती हुई देखने को मिलेगी। इस साइट पर आपको क्लिक करना है। अभी यहां पर दोस्तों डेफिनेटली साइट शो नहीं हो रही है। अभी आप यहां पर देख सकते हैं जो साइट पे दिखा रहा है आईपीओ में सिर्फ और सिर्फ दोस्तों उमा एक्सपोर्ट्स लिमिटेड दिखा रहा है। लास्ट टाइम इस वेबसाइट पर उमा एक्सपोर्ट्स का आया था, तो आपको बता देता हूं। सिमिलरली दोस्तों ऐसे भी आपको allotment check करना है, तो आप इस वेबसाइट पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहां पर अभी आप देख सकते हैं यहां पर उमा एक्सपोर्ट दिखा रहा है। अब जैसे ही दोस्तों शाम के 7 बजे से 10 बजे का टाइम होगा तो इस टाइम फ्रेम में यहां पर आपको Udayshivakumar ipo शो होने लग जाएगा। और कहां पर आपको चेक करना है, कैसे चेक करना है, तो यहां पर आप जूम करके अगर देखेंगे तो यहां पर लिख रखा है search on DP client ID and search on PAN number. ऐसे आपको चेक करना है। सर्च ऑन पैन नंबर अगर पर अगर आप क्लिक करेंगे तो एक ऐसा इंटरफेस ओपन होता हुआ देखने को मिलेगा जहां पर आपको पैन नंबर डालना है एंड सर्च पर क्लिक करना है। जैसे आप सर्च पे क्लिक करेंगे आपको मालूम पड़ जाएगा कि आपको अलॉटमेंट लगा है कि नहीं लगा है। ये आसान तरीके दोस्तों, इसके थ्रू आप चेक करेंगे। और मेरी यही सलाह है कि अभी आप चेक ना करिएगा, शाम 7 बजे से 10 बजे के बीच में डेफिनेटली आप चेक करेंगे तो आपको रिजल्ट मिल जाएगा। सेकंड वेबसाइट की बात करें तो दोस्तों सेकंड अपना है, अ, डेबिट एंड क्रेडिट के एसएमएस। अगर आपके अकाउंट से, जी हाँ, डेबिट के मैसेज आ गए कि आपके पैसे कट गए, that means आपका अलॉटमेंट फाइनलाइज हो चुका है। क्रेडिट के मैसेज आ गए कि आपका जो आईपीओ था वो नहीं लगा है, आपके पैसे आपके अकाउंट में रिफंड हो चुके हैं। क्योंकि काफी सारे लोगों के क्या है मैसेज आ जाते हैं कि आपने जो पैसा ब्लॉक था वो अनब्लॉक हो चुका है, या फिर डेबिट हो चुका है, या फिर रिफंड हो चुका है। ये आसान तरीका है, सेकंड मेथड है ये। थर्ड मेथड की बात करें तो थर्ड मेथड है यूपीआई मैंडेट। यूपीआई मैंडेट आप जहां पर भी लगाते हैं वहां पर आपको शो हो जाएगा। अगर वहां पर रिवोक्ड लिखा हुआ आ गया that means आपको अलॉटमेंट नहीं लगा है। एंड अगर वहां पर, जी हाँ, अगर वहां पर बाय चांस ये लिखा हुआ आ गया कि आपका अकाउंट सक्सेसफुल हो गया, आपका जो आपने जो पैसे लगाए थे वो सक्सेसफुली विड्रॉ हो चुके हैं, that means दोस्तों आपको अलॉटमेंट लग चुका है। तो ये तीनों तरीके आसान तरीके हैं, इनके थ्रू आप आसानी से अपना allotment status check कर सकते हैं। अब अगर ग्रे मार्केट की बात करें तो ग्रे मार्केट में डेफिनेटली दोस्तों आपको फॉल देखने को मिल रहा है, क्योंकि मार्केट के सेंटिमेंट जो है वो अभी थोड़े नेगेटिव होते हुए देखने को मिल रहे हैं। इसलिए दोस्तों सबसे पहली वेबसाइट है अपनी चित्तौड़गढ़ डॉट कॉम, यहाँ पर सोलह रुपये से घटकर ग्रे मार्केट बारह रुपये होती हुई देखने को मिल रही है। सेकेंड वेबसाइट है दोस्तों चाणक्य डॉट कॉम, यहाँ पर स्टार्टिंग से बारह रुपये ग्रे मार्केट और आज भी यहाँ पर बारह रुपये ग्रे मार्केट है। थर्ड वेबसाइट है आईपीओ वॉच की ग्रे मार्केट, आईपीओ वॉच, यहाँ पर पंद्रह रुपये ग्रे मार्केट है। तो करंट अगर अपन ग्रे मार्केट देखें तो दोस्तों करंट ग्रे मार्केट बारह रुपये से चौदह रुपये के बीच में आती हुई देखने को मिल रही है और अभी भी थर्टी फाइव परसेंट का लिस्टिंग गेन, अगर अपन मिनिमम साइड पर चले बारह परसेंट की लिस्टिंग गेन पर भी चले तो लगभग थर्टी फाइव परसेंट तक का लिस्टिंग गेन आपको पर लॉट पर इस आईपीओ में जरूर होता हुआ देखने को मिलेगा। तो डेफिनेटली जिनको भी आज, ये आज ही आईपीओ मिलेगा उनको डेफिनेटली शानदार मुनाफा इस आईपीओ में होता हुआ देखने को मिलेगा। अब दोस्तों बात करते हैं SME IPOs की ग्रे मार्केट पर। फ्रेंड्स सबसे पहले शुरुआत करते हैं कमांड पॉलीमर्स के आईपीओ से। इसकी grey market negative four rupees चल रही है। देव लैबटेक की grey market positive four rupees चल रही है। उदय शिव कुमार की हमने बात कर ली है। मेड इन फोर्जिंग्स का आईपीओ लॉन्च होता हुआ देखने को मिलेगा आपको तेईस मार्च के दिन। एंड अगर अपन बात करें दोस्तों सोएटेक फार्मास्यूटिकल्स के आईपीओ की, तो सोएटेक फार्मास्यूटिकल्स आईपीओ की ग्रे मार्केट लगभग आठ परसेंट ऊपर चल रही है। इन्फियम फार्मा केमिकल्स की ग्रे मार्केट में अभी कोई कामकाज नहीं है। मॉस यूटिलिटी की ग्रे मार्केट पाँच रुपये ऊपर चल रही है। Avlon Technologies की ग्रे मार्केट पच्चीस रुपये ऊपर चल रही है। तो इस वीडियो में हमने allotment status की बात करी है, ग्रे मार्केट्स की बात करी है एंड SME IPOs की ग्रे मार्केट की बात करी है। तो वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। Thank you for watching this video.